नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, जब भी आप पूजा पाठ करते हैं तो क्या आपके साथ कुछ अजीब सी घटनाएँ घटित होती है? क्या आपको भी कुछ अजीबोगरीब संकेत मिलते हैं? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आपको भी पूजा करते समय ऐसे संकेत मिलते हैं तो भगवान आपके पास है, आपकी आत्मा का भगवान से मिलन हो चुका है और आपकी पूजा पर भगवान खुश हो चुके हैं और वह आपकी पूजा का उचित फल भी प्रदान करने वाले हैं। दोस्तों, कुछ संकेत ऐसे होते हैं जो सीधे तौर पर भगवान का इशारा होते हैं। इन संकेतों का अर्थ बहुत गहरा होता है और ये संकेत सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलते हैं जो ईश्वर के लिए खास होते हैं, जिन पर साक्षात भगवान की कृपा हो रही है। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए जान लेते हैं उन संकेतों के बारे में जिनका वर्णन हमारे शास्त्रों में किया गया है। पर उससे पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही दोस्तों, वीडियो को एक लाइक जरूर करें, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। दोस्तों, जब भी हम इष्ट देव की पूजा करते हैं तो हमारे चारों तरफ एक सकारात्मक ऊर्जा या एक अलौकिक शक्ति का चक्र निर्माण होता है। जब हम सच्चे मन से अपने इष्ट देव की पूजा अर्चना कर रहे होते हैं तो हम उन पवित्र ऊर्जाओं से, ये ऊर्जा हमें और हमारे ईश्वर से जोड़ने का एक मार्ग है। और अगर ये ऊर्जा आपकी सच्ची श्रद्धा से निकलती है तो ईश्वरीय ऊर्जा से जुड़ जाती है। ऐसे में हमारे साथ कुछ विशेष घटनाएं घटित होती है। मान लीजिए जब आप पूजा अर्चना सच्चे मन से कर रहे हैं और ठीक उसी समय यानी कि पूजा के दौरान कोई साधु या भिखारी आपके द्वार पर भिक्षा मांगने के लिए आ जाए और जोर जोर से ईश्वर का नाम लेकर पुकारे, तो समझ लीजिए द्वार पर साक्षात ईश्वर खड़े हैं। दोस्तों, उस द्वार पर आए व्यक्ति को भिखारी समझकर उसका तिरस्कार ना करे, बल्कि उसे हाथ जोड़कर प्रणाम करे और उचित दान दक्षिणा देकर उसे विदा करे, क्योंकि ऐसे समय में किया हुआ दान बड़ा ही पुण्य कारक माना गया है और आप ऐसा करने से भगवान की विशेष कृपा के पात्र बन जाते हैं। दोस्तों, दूसरा संकेत यह है कि अगर आप पूजा अर्चना कर रहे हैं तथा दिए की सहायता से आप भगवान की आरती कर रहे हैं और ठीक उसी समय अचानक से आपके दीपक की लौ बहुत तेजी से ऊपर की ओर प्रज्वलित होने लगती है, तो यह साक्षात भगवान का संकेत है कि वह आपके सामने प्रकट हो चुके हैं। शास्त्रों में ऐसा होना बहुत ही शुभ माना गया है तथा अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो समझ जाइए कि भगवान ने आपके जीवन की सभी परेशानियों को समाप्त करने का निर्णय ले लिया है। तीसरा संकेत, दोस्तों, जब भी आप अगरबत्ती से या धूप बत्ती से पूजा अर्चना कर रहे हैं और अगर उसी दौरान धूप अगरबत्ती का धुआं एक विशेष प्रकार की आकृति बनाए जो आपको आपके इष्ट देव की तरह दिखाई दे, तो समझ जाइए ईश्वर आपसे प्रसन्न हो चुके हैं। कभी-कभी यह आकृति ओम के आकार में या कभी-कभी स्वास्तिक के आकार में प्रतीत होती है। इन आकृतियों का दिखाई देना ईश्वर की विशेष कृपा आपके ऊपर होने का संकेत है। दोस्तों, अगला संकेत यह है कि जब भी हम पूजा अर्चना कर रहे हो और फूलों को भगवान जी के सम्मुख रखते हैं या उन पर अर्पित करते हैं और अचानक से फूल हमारी ओर नीचे की तरफ गिर जाता है, तो यह स्पष्ट संकेत है कि भगवान की कृपा आप पर है और भगवान आपकी भक्ति से प्रसन्न है। तो दोस्तों, ये थे वो कुछ संकेत जिनका मिलना बड़ा ही शुभ माना गया है। अगर आपको भी ऐसे संकेत मिलते हैं तो कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।